हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हमेशा की तरह शॉर्ट सा और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाला ऐसा इफ़ेक्टिव facemask. और जो चीज़ें लगने वाली है ना यहाँ पे, वो आपके किचन में आसानी से मिल जाएगी। अगर आपके स्किन पे फाइन लाइन से झुर्रियाँ है, स्किन एकदम बेजान हो चुकी है, फ्रेशनेस कुछ नहीं लग रहा, बस बस इसी के लिए मैंने ये facemask बनाया है और हम देखते हैं कि इसे हमने किस तरीके से बनाया है। ये बनाने के लिए, ये facemask बनाने के लिए मैंने अंडे का येलो पार्ट लिया है, वाइट पार्ट हमें नहीं लेना है। येलो पार्ट भी बहुत ही बढ़िया होता है हमारे स्किन के लिए, ये प्रोटीन से भरपूर होता है। उसके बाद हम लेने वाले हैं एक चम्मच ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल से क्या होता है कि जो बूढ़े होने की रफ्तार है ना, वो कम हो जाती है। ये इस, इसके बॉटल पे ही आपने देखा होगा कि इसमें एंटी एजिंग ऐसा लिखा होता है, तो ये हमारे स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल है। उसके बाद हम यहाँ पे डालने वाले हैं नींबू का रस। तो आपको क्या करना है, एक नींबू को कट करना है, वो हाफ हो जाएगा और वो हाफ के हाफ का कट करके यहाँ पे यूज़ करना है। अगर आपको नींबू सूट नहीं करता है तो थोड़े से ड्रॉप्स आप इसमें डाल सकते हैं, पाँच छः बूंदे डाल सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे उसे यूज़ करना है। तो ये तीनों एकदम इफ़ेक्टिव ऐसे इंग्रेडिएंट को अभी हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स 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 मिक्स। तो देखिए बहुत बढ़िया ऐसा मास्क हमारा बनके रेडी है। थोड़ा सा स्मेल आ रहा है इसका, लेकिन ठीक है ना, हमें अगर स्किन अच्छी चाहिए तो थोड़ा सा तो टॉलरेट करना पड़ेगा। तो इसे हम अप्लाई कैसे करेंगे? इसे अप्लाई करने से पहले मैंने फेस को वॉश कर लिया है और अभी ब्रश की मदद से अच्छे से मैं इसे अप्लाई कर लूँगी। में प्रोटीन होता है तो ये क्या करेगा एग योक हमारे स्किन को डीपली हाइड्रेट करके वो उसमें नई जान डाल देगा और हमारी स्किन जो है वो बहुत ही बढ़िया होगी। उसके साथ साथ क्या होगा कि हमारे स्किन में जो नेचुरल ग्लो होता है, हम बोलते हैं कि अरे उसके स्किन पे ना नेचुरल ग्लो है, बहुत ही बढ़िया ग्लो था। बस जो जो ये एग योक है ना वो वही काम करेगा, नेचुरल ग्लो लाएगा आपके स्किन पे। और इसमें जो ऑलिव ऑयल है वो तो जैसे एज एज हमारे चेहरे पे दिखती है। क्यों दिखती है? क्योंकि फाइन लाइंस आती है, रिंकल्स हो जाते हैं, तो हम बोलते हैं कि ये एजिंग साइंस है। तो ये एज साइन जो है वो आ, कम कर देता है ऑलिव ऑयल। और नींबू हमारे स्किन में निखार लाने का काम करता है क्योंकि उसमें भर भर के विटामिन सी होता है। तो 10-15 मिनट में हमारा जो ये facemask है वो एकदम से कड़क हो जाएगा, मतलब सूख जाएगा और उसके बाद आपको इसे वॉश कर लेना है। बस आपको बातें नहीं करनी है क्योंकि ये थोड़ा खींचा-खींचा आपको महसूस होगा ये facemask लगाने के बाद। तो ये मेरा सूख चुका है, अभी मैं फेस वॉश कर लेती हूँ। फेस वॉश करने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा त्वचा खींची-खींची सी लग रही है तो आप हल्का सा कोई भी आप जो डेली यूज़ करते हैं वो मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर सकते हैं।
या फिर आप कोई भी ऑयल वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे बादाम ऑयल वगैरह। तो मैंने कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, मुझे वैसे ही बहुत ही फ्रेश फील हो रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। तो आप ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करना ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।